Hello friends, welcome to my YouTube channel Infinite Knowledge, and today we're gonna talk about how to transfer a sentence on bad on with the uh, 4800 baud rate on serial communication. तो अभी आपने देखा होगा कि पहले का जो इसके पहले के जो वीडियो थे उसमें हमने पहले बी ट्रांसफ़र किया था और कंटिन्यूस में ऐसे बी ट्रांसफ़र होता जा रहा था। उसके बाद हमने कुछ ये ये क्या हुआ, ये कैरेक्टर हुआ, एक अल्फ़ाबेट हुआ, आप ऐसा बोल सकते हो कि एक अल्फ़ाबेट हुआ। लेकिन अभी क्या, उसके बाद हमने क्या किया, एक वर्ड ट्रांसफ़र किया। वर्ड क्या था, वो हाई का मैसेज, एच आई आई, दो बार हाई और तीन बार डॉट, ऐसा कंटिन्यूस वाला हाई का हमने मैसेज देखा कि आप ऐसा मैसेज कंटिन्यूस में कैसे कर सकते हैं, हाई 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 ऐसा। उसके बाद हम क्या देखने वाले हैं, अभी सेंटेंस देखने वाले हैं। क्योंकि सेंटेंस क्यों है कि ये तो पर्टिकुलर वर्ड है, तो वर्ड के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि पूरा एक एक वर्ड को, एक एक कैरेक्टर को, एक एक अल्फ़ाबेट को कंटिन्यूस में ऐसे ऐसे लिख के मूव मूव ए कोमा सभी के लिए ऐसा करना पड़ेगा, तो ये पूरा प्रोग्राम बड़ा हो जाएगा। सभी के लिए पर्टिकुलर पहले एच को एक्यूमुलेटर में डालो, फिर आई को डालो, फिर फिर से आई को डालो, फिर डॉट को डालो, तो ये पूरा मतलब प्रोग्राम की मेमोरी भी बढ़ाएगा और आ, उसको एग्जीक्यूशन के लिए ज़्यादा टाइम भी लगेगा। तो फास्ट एग्जीक्यूशन हो उसके का उसके लिए हम, और जब सेंटेंस होता है, सर जब सेंटेंस होता है तब सेंटेंस कैसा होता है, सेंटेंस बड़ा होता है, जैसे कि इन फाइनाइट नॉलेज, तो ये कैसा है कि ये इनफाइनाइट नॉलेज कैसा है, पूरा सेंटेंस है, आप ऐसा बोल सकते हो, पूरा बड़ा नाम है। या फिर आप खुद का नाम लिखो, तो मैं मेरा नाम लिखता हूँ निखिल राठौड़, तो ऐसा मुझे ट्रांसफ़र करना हो तो मतलब मैं क्या करूँगा, इधर दो मेथड है। पहला मेथड क्या, आप वर्ड, वर्ड मतलब आप एक एक कैरेक्टर को मुंह में डालो कि पहले मैं एन को डालता हूँ, फिर आई को डालता हूँ, फिर के को डालता हूँ, फिर एच को डालता हूँ, तो ये पूरा लेंथी प्रोसेस हो गया, उसके लिए बहुत बड़ा प्रोग्राम बन जाएगा। लेकिन मैं अभी ऐसा क्या करूँगा कि जिससे मुझे डायरेक्टली एक जो नंबर्स है वो डायरेक्टली मेरे एक्यूमुलेटर में आ जाएंगे और मुझे कुछ भी काउंट करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो वो अभी हम देखने वाले हैं। ये एक अच्छा प्रोग्राम है, आप कोई भी बड़े सेंटेंस के लिए ये प्रोग्राम को यूज़ कर सकते हो, वो बड़े सेंटेंस को आप सीरियली ट्रांसफ़र कर सकते हो विद द ईजी मेथड. और ये प्रोग्राम भी बहुत छोटा रहने वाला है। तो इसमें मैं वो टी मोड रजिस्टर टाइमर वाले में बहुत इन डेप्थ नहीं जाऊंगा, मैंने ऑलरेडी दो वीडियो में और आगे के थियोरेटिकल वीडियो में तो सब सब कुछ अच्छे से अच्छे से एक्सप्लेन किया है। लेकिन यहाँ पर अभी हम थोड़ा फास्ट जाएंगे क्योंकि वो सब चीज़ें अभी आपको पता है, ऐसा मैं मान लेता हूँ। और जो आपको नहीं पता तो पहले आप आगे के थोड़ा वीडियो देख लो क्योंकि वो अच्छा रहेगा। तो पहले तो हम इनिशियलाइज़ करते हैं, फिर आपको पता है कि टाइमर मोड, तो टाइमर मोड में हम क्या डालते हैं, ट्वेंटी हैक्स डालते हैं। ट्वेंटी हैक्स क्यों डालते हैं, क्योंकि क्योंकि मुझे टाइमर वन को Mode two, mode two में चलाना है। मोड टू क्या है? अपना ऑटो रिलोड मोड है। ऑटो रिलोड मोड क्या करता है? जब भी ओवरफ्लो आता है, जब भी ओवरफ्लो आता है तब क्या करता है, टी एच के जो कंटेंट है वो टी एल में चले जाते हैं जब ओवरफ्लो आएगा। ओवरफ्लो मतलब क्या, क्या हुआ, ये एट बिट का टाइमर है, मतलब एट बिट मोड है। टाइमर तो सिक्सटीन बिट है, लेकिन ये जो मोड है वो एट बिट मोड है। मतलब ज़ीरो ज़ीरो से काउंट होगा, एफ एफ एक्स जाएगा, एफ एफ एक्स से एफ एफ एक्स जाएगा तो उसके बाद वो वापस ज़ीरो ज़ीरो हेक्स आ जाएगा। तो जब ये वाली कंडीशन आएगी एफ एफ एस से ज़ीरो ज़ीरो, तब मेरा टी एफ वन जो कि मेरा कैरी ओवरफ्लो फ्लैग है वो ओवरफ्लो फ्लैग हाई होगा। ओके, और ये वाले कंडीशन में मेरे टी एच के कंटेंट टी एल में जाएंगे। तो इसका यूज़ क्यों किया, मुझे ये Baud rate सिलेक्ट करना है, Baud rate डिफरेंट डिफरेंट, वो किससे होगा, टाइमर हाई। तो move T H one, T H one क्योंकि मेरा वन टाइमर है तो मैं वन यूज़ करूँगा, टाइमर ज़ीरो यूज़ करता हूँ, यहाँ टी एच ज़ीरो यूज़ करने का। और इसमें क्या डाल दूँगा मैं, ज़ीरो एफ ए हेक्स। तो अभी एफ ए एक्स कहाँ से आया ऐसा मत बोलना, क्योंकि ये four eight double zero baud rate के लिए है, टी एच में पर्टिकुलर वैल्यू। और आपको फाइंड करना है कैसे आया, तो Baud rate की पूरी फॉर्मूला है two raise to S mod divide by thirty two into into oscillator frequency, oscillator की जो भी फ्रीक्वेंसी है वो divide by twelve, two fifty six minus T H one. तो ये टी एच वन की जो वैल्यू है वो कैसे, ये अननोन है, ये Baud rate अपना nine six four eight double zero है, नाइन सिक्स नहीं फोर एट डबल जीरो है, ये रहा। तो क्वेश्चन में डिफाइन रहता है कि आपको कौन से Baud rate के ऊपर ट्रांसफ़र करना है। और एस मोड हम क्या लेते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो रखते हैं। तो ये इक्वेशन को जब, और क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी अपना क्या रहता है serial communication के लिए eleven point zero five nine two mega hertz. तो ये आप जब डेटा डालोगे तो जो टी एच वन मिलेगा वो टी एच वन कुछ मिलेगा जो कि मुझे डेसिमल में मिलेगा। और डेसिमल से मैं जब हेक्साडेसिमल करूँगा, ये डेसिमल में उसकी वैल्यू क्या आएगी, डेसिमल में ये उसकी वैल्यू टू फिफ्टी आएगी, मतलब T H one two fifty मिलेगा डेसिमल में, जो कि मैं उसका हेक्साडेसिमल करूँगा तो मुझे एफ ए एक्स मिल जाएगा। तो ये एफ ए एक्स ये फॉर्मूला से आया है। मैं इन डेप्थ नहीं जा रहा हूँ, आगे के वीडियो में मैंने ये पूरा कैलकुलेशन दिखाया है, इसका भी पूरा बाय डिफ़ॉल्ट मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है टाइमर और काउंटर का। तो अभी के लिए आप इतना रखो कि ये दोनों वीडियो, वो, वो दो वीडियो आप देख लोगे तो आपको ये दो इंस्ट्रक्शन का इन डेप्थ यूज़ क्या है वो पता चल गया होगा। और इसके बाद हम क्या करते हैं, SCON register में क्या डालते हैं, फिफ्टी हेक्स डालते हैं। तो वो क्या डिफाइन कर रहा है, फिफ्टी हेक्स अपना, अपना मोड वन डिफाइन कर रहा है। हम यूजुअली मोड वन का ही यूज़ करते हैं क्योंकि वो अपने को वेरिएबल Baud rate देता है। अभी ये कौन सा मोड रेट है, ये मोड अलग है, ये मोड अलग है और ये मोड अलग है। ये टाइमर वाले मोड है, ये जो अपना serial communication के जो तीन मोड है वो है। serial communication के मोड के ऊपर भी मैंने पूरा वीडियो रखा है, उसमें mode zero, mode one, mode two, mode three का पर्टिकुलर फंक्शन क्या है, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या है, वो सभी मैंने इन डेप्थ एक्सप्लेन किया है। अभी, अभी यहाँ, यहाँ तक तो आपको पता चल गया होगा। अभी आपको एक वेरिएबल बना देना है, मतलब ऐसा करके सेवन सेग कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा नहीं है यहाँ पर।
ये नहीं आएगा, खाली सेवन सेग आएगा। और मैं लिख देता हूँ infiniteknowledge. आप कुछ भी लिख सकते हो, कितना भी बड़ा सेंटेंस लिख सकते हो, लेकिन आपको ऐसे लिखना पड़ेगा डीबी में और यहाँ पर ज़ीरो करना पड़ेगा। ओके, ये क्यों करते हैं वो अभी मैं समझाता हूँ, लेकिन ये फॉर्मेट में लिखना पड़ेगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, डी पी टी आर में move D P T R, D P T R में हम क्या लेंगे, ये सेवन सेगमेंट। ओके, तो सेवन सेगमेंट मतलब इसकी जो लोकेशन आएगी, यहाँ पर कुछ भी लोकेशन होगी, जैसे कि फाइव थाउजेंड हैक, तो वो लोकेशन अभी मेरी डी पी टी आर में चली गई। ओके, उसके बाद हम क्या करेंगे, move the content of C. Move C का यूज़ क्यों करते हैं, क्योंकि ये सिक्सटीन बिट है और उसके डेटा को accumulator at the rate A plus D P T R, और ये वाले इंस्ट्रक्शन के पहले मुझे क्लियर एक्यूमुलेटर करना पड़ेगा, एक्यूमुलेटर को ज़ीरो करना पड़ेगा। तो यहाँ पर समझो ये क्या करेगा, ये instruction move C A plus D P T R. अभी ए क्या है, ए तो मैंने ज़ीरो कर दिया, ये भी ज़ीरो कर दिया, ये दोनों ए, ये भी ज़ीरो है, यहाँ पर भी ज़ीरो है। ओके, तो zero plus D P T R, तो मेरा ज़ीरो में फाइव थाउजेंड हैक्स लोकेशन है, तो five thousand hex location plus यहाँ पर फाइव थाउजेंड आएगा और प्लस ज़ीरो तो फाइव थाउजेंड ही रहेगा। लेकिन ये एट द रेट, ये एट द रेट क्या डिफाइन कर रहा है, यहाँ पर कुछ नहीं होता तो क्या लेता है वो डायरेक्टली फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड को एक्यूमुलेटर में चले जाने देता है, लेकिन वो पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि एक्यूमुलेटर अपना एट बिट है और ये जो फाइव थाउजेंड वाला डेटा है वो सिक्सटीन बिट है, तो वो तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन अपनों ने क्या किया, एट द रेट लगाया। एट द रेट क्या डिफाइन कर रहा है कि फाइव थाउजेंड हैक्स लोकेशन के ऊपर जो डेटा है वो डेटा मेरा कहाँ जाएगा, एक्यूमुलेटर में जाएगा। तो वो क्या है, तो पहला मेरा आई लेगा, आई पहला आई जाएगा, तो आई मेरा एक्यूमुलेटर में चला गया। उसके बाद मैं क्या करूँगा, उसके बाद मैं उसको एक रजिस्टर में ट्रांसफ़र कर दूँगा फॉर सेविंग द डेटा. मतलब आर वन में अभी मेरा आई आ गया है, पहला character I. Okay, R one में आ गया। आर वन में आने के बाद मैं उसको एस बफ serialcommunication पे भेज दूंगा, बराबर। मतलब अभी यहाँ मेरा एस बफ में आ गया आई, infiniteknowledge का आई आ गया एस बफ में। अभी वो क्या करेगा, अभी टाइमर ओवरफ्लो चेक करेगा, क्योंकि इतने Baud rate पे अपने ने ट्रांसफ़र किया है, और वो, वो चेक करेगा कि microcontroller के अंदर जो एस बफ में डेटा रखा है वो पूरा ट्रांसफ़र हो गया टू एक्सटर्नल डिवाइस। उसके बाद microcontroller क्या करेगा, ये एक्सटर्नल डिवाइस है microcontroller, एस बफ में जो डेटा है वो पूरा डेटा ट्रांसफ़र होने के बाद मेरा T I flag, T I flag high होगा, और वो हाई कौन करेगा, वो खुद microcontroller करेगा। क्या दिखाने के लिए कि जो मेरा एस बफ में डेटा था वो पूरा ट्रांसफ़र हो गया है, मतलब जो मेरा आई था वो पूरा ट्रांसफ़र हो गया है और मैं दूसरे नए डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए रेडी हूँ। तो इसके लिए मैं एक चे-, चेक करता रहूँगा कि jump if not bit set, टी आई मतलब जब तक टी आई का फ्लैग हाई नहीं होता है तब तक मुझे यहाँ पर वेट करना है। वेट क्यों करना है? क्योंकि मेरा ट्रांसफ़र चालू है, इतने टाइम के लिए मेरा ट्रांसफ़र चालू है। जैसे ही टी आई फ्लैग हाई हुआ, जैसे ही टी आई फ्लैग हाई हुआ, वो कौन करेगा, हाई कौन करेगा, microcontroller खुद करेगा। कैसे करेगा? जैसे ही एस बफ में जो डेटा था वो पूरा ट्रांसफ़र हो गया, ऐसे ही microcontroller T I flag को हाई करेगा। जैसे ही मेरा टी आई फ्लैग हाई हुआ, ये इंस्ट्रक्शन के आगे वाले इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगी, जिसमें मैं क्या करूँगा, क्लियर टी आई करूँगा। टी आई फ्लैग को मैं क्लियर क्यों करूँगा? क्योंकि ये मैन्युअली अपने को क्लियर करना है, बाकी तो वो हाई रहेगा कंटिन्यूस में, तो उसको लो करना है। तो मैंने मैन्युअली लो किया और फिर मैं क्या करूँगा, इंक्रीमेंट डी पी टी आर करूँगा। इंक्रीमेंट डी पी टी आर क्यों? क्योंकि ये मैंने पहला डेटा ले लिया है, अभी मुझे दूसरा डेटा लेना है, तो मतलब अभी एन लेना है, छोटा वाला एन, स्मॉल वाला एन। तो उसके लिए मैंने एक डी पी टी आर को बढ़ा दिया है, मतलब फाइव थाउजेंड था तो वो फाइव थाउजेंड वन हो गया। ये फाइव थाउजेंड वन मतलब ये डेटा इसके लिए है, फिर फाइव थाउजेंड टू उसके आगे के लिए है, ऐसा पूरा चलता जाता है। तो मैंने इंक्रीमेंट डी पी टी आर कर दिया और मैं वापस चला गया एस जम्प एल वन। तो एल वन मेरा कहाँ है, यहाँ पर। तो मैंने एक्यूमुलेटर को फिर से ज़ीरो किया और मेरा ऑलरेडी डी पी टी आर तो इंक्रीमेंटेड है, मतलब ज़ीरो प्लस फाइव थाउजेंड वन। तो फाइव थाउजेंड वन पे जो डेटा था एन, तो वो एन वाला डेटा मेरा एक्यूमुलेटर में आ गया। मतलब यहाँ पर जो ए में जो डेटा आएगा वो एन आएगा। फिर ए का डेटा आर वन में जाएगा, मतलब आई के जगह पे अभी एन आ गया। फिर आर वन से एस बफ में जाएगा तो यहाँ पर भी एन आ गया। ओके, फिर सेम प्रोसीजर कि मैं चेक करूँगा कि मेरा एन जो यहाँ पर है वो पूरा ट्रांसफ़र हो गया है कि नहीं हो गया है, क्योंकि एस बफ में मेरा एन आ गया है। जैसे ही मेरा पूरा एन ट्रांसफ़र होगा, मेरा टी आई फ्लैग हाई होगा। जैसे ही हाई होगा, मैं आगे इंस्ट्रक्शन में जाऊँगा, उसको टी आई को मैन्युअली लो करना पड़ेगा। आपको ये हर बार करना ही पड़ेगा, दिस इज़ अ प्रोग्रामर, इसका ध्यान प्रोग्रामर खुद रखेगा। फिर फिर से इंक्रीमेंट डी पी टी आर, क्योंकि अभी मुझे एफ लेना है, और फिर मैं वापस चला जाऊँगा। और जैसे ही इंक्रीमेंट हुआ तो यहाँ पर जब भी एन आया था, अभी वहाँ पर एफ आएगा। सेम प्रोसीजर चलता जाएगा, चलता जाएगा और मेरा पूरा ट्रांसफ़र हो जाएगा। अभी ये ज़ीरो ले लेने का मतलब क्या है, यहाँ पर मैंने थोड़ी जगह छोड़ी है, वो आपको पता है कि ये instruction jump if zero, jump if zero, क्योंकि जब ये पूरा लेने के बाद, इनफाइनाइट नॉलेज लेने के बाद जब वो आगे का ज़ीरो लेगा, जब आगे का ज़ीरो लेगा तब ये एक्यूमुलेटर में भी ज़ीरो आएगा। क्यों? क्योंकि जब ये वापस आएगा, इंक्रीमेंट जब यहाँ पर आएगा, समझो कि मेरा फाइव थाउजेंड ट्वेल्व है, ये सभी काउंट करने के लिए ये ट्वेल्व पे आया, तो यहाँ पर जो डेटा आएगा, ये ये लोकेशन है, ये लोकेशन पे डेटा ज़ीरो है, तो ये लोकेशन पे, ये लोकेशन पे जो डेटा ज़ीरो है तो वो मेरा ज़ीरो एक्यूमुलेटर में जाएगा। ऑलरेडी मेरा एक्यूमुलेटर तो ज़ीरो ही है, लेकिन जो मेरा ये लोकेशन पे जो डेटा था, ये लोकेशन पे भी जो डेटा है वो भी ज़ीरो है। तो जंप इफ़ ज़ीरो, एक्यूमुलेटर में जब ज़ीरो आएगा, jump if zero then F one, एक लोकेशन पे मैं जंप कराऊंगा एफ वन, और वो एफ वन क्या करेगा, एफ़ वन मेरा क्या करेगा, एस जंप स्टार्ट, मतलब पू-, पहले से प्रोग्राम स्टार्ट करवाओ, पूरा प्रोग्राम पहले से स्टार्ट कर दो और मेरा पूरा इनफाइनाइट नॉलेज ट्रांसफ़र होना चला, चालू हो जाएगा। तो इसमें क्या होगा कि पूरा इनफाइनाइट नॉलेज ऐसा एक बार दिखेगा, फिर से आपको इनफाइनाइट नॉलेज ऐसा दिखेगा, फिर से इनफाइनाइट नॉलेज, मतलब ऐसा कंटिन्यूसली दिखता जाएगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ, सिमुलेशन में भी दिखा रहा हूँ कि कैसा दिखाएगा, लेकिन ये कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट आप सभी के लिए लगा सकते हो। और इसमें क्या फ़ायदा है कि आपको एक एक पर्टिकुलर कैरेक्टर के लिए मूव, मूव का इंस्ट्रक्शन का यूज़ नहीं करना पड़ेगा। आप एक बार लिख दो, पूरा डेटा ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो ये मैं आपको अभी, अ, सिमुलेशन में भी दिखा रहा हूँ। मुझे पता है कि आपको पूरा समझ आ गया होगा, लेकिन मैं फिर से ज-, पहले क्या करेंगे, डी पी टी आर की लोकेशन दे देंगे। डी पी टी आर में ये लोकेशन चला जाएगा 5000 वाला। फिर एक्यूमुलेटर को क्लियर करना है, हर बार एक्यूमुलेटर ज़ीरो ही करना है। फिर accumulator A plus D P T R, मतलब ज़ीरो प्लस डी पी टी आर, उसका जो डेटा है वो मेरा एक्यूमुलेटर में चला जाएगा। फिर मैं चेक करूँगा कि जंप इफ ज़ीरो, मेरा एक्यूमुलेटर ज़ीरो है तो मुझे क्या करना है, फिर से प्रोग्राम स्टार्ट करना है, क्योंकि मेरा ये वाला आ गया। लेकिन अभी जंप इफ ज़ीरो नहीं है तो वो आगे चले जाएगा और वो क्या चेक करेगा, ए का कंटेंट आर वन में चले जाए, मतलब पहले आई था तो आई मेरा आर वन में चला गया, फिर आर वन का डेटा एस बफ में चला गया, मतलब जो मेरा आर वन में जो डेटा आई आया वो एस बफ में चला गया। फिर मैंने चेक किया कि मेरा हाई हुआ कि नहीं, मेरा डेटा पूरा ट्रांसफ़र हो गया कि नहीं हो गया। जैसे ही ट्रांसफ़र हो गया, प्रोग्रामर खुद उसको क्लियर करेगा और नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को चालू कर देगा बाय इंक्रीमेंट डी और कंटिन्यूस में ये मेरा प्रोग्राम चालू ही रहेगा। तो अभी हम पीसी की तरह चलते हैं। I hope you understand this video. Please understand this video, like and subscribe my channel Infinite Knowledge and thanks for watching this video. और मैं बोल रहा हूँ कि आगे के पूरे थियोरेटिकल वीडियो आप देखते जाओ। ये जो छः, छः या सात पार्ट्स जो मैंने बनाए हैं वो बेस्ट पार्ट है। आप एक बार देख लोगे तो ये पूरा प्रोग्रामिंग में पूरा सब कुछ समझ में आ जाएगा। मैंने टी मोड रजिस्टर क्या है, एस्कॉन रजिस्टर, एस्कॉन का पूरा in depth video, particular video बनाया है, तो आप एक बार देखो, आपको पूरा समझ आ जाएगा पर्टिकुलर फंक्शंस क्या है, ऑल दिस इंस्ट्रक्शंस। सो अभी हम, अ, पीसी की ओर चलते हैं, सिमुलेशन की ओर चलते हैं, वहाँ पर मैं आपको ये इसको रन करवा के दिखा रहा हूँ। Thanks for watching this video.